नमस्कार दोस्तों आप सभी का हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है आज की तारीख में हर कोई चाहता है कि उसका पर्स हमेशा पैसों से भरा रहे उसकी तीजोरी हमेशा पैसों से भरी रहे लेकिन कई बार ऐसी इस्तिती बन जाती है कि पर्स खाली हो जाती है और पैस करेगा लक्षमी आप पर हमेशा प्रसन रहेंगी आपको बस छोटा सा एक उपाय करना है यह उपाय बहुती आसान और बिल्कुल निश्योल को उपाय है इससे आप में धन में तो व्रद्धी होगी ही साथ ही साथ आपके जीवन में भी काफी सुधार आएगा जैसी इस्तिति आपके परिवार में चलती आ रहे है धन संबंदी और पारिवारी कलेश की संबंदी तो वह भी आपकी दूर होगी बस आपको एक छोटा सा उपाय करना है आपके घर के आसपास कहीं पीपल का व्रक्ष लगा हो वहां से सिर्फ एक पीपल का पत्ता साफ सुत्रा पत्ता तो बहुती जरूरी है तो आज हम आपको ऐसा ही अच्छा सा उपाय बहुती सस्ता सा उपाय बता रहे हैं जो आपके जीवन में बहुती सार्थक सिद्ध होगा पर्स में कुछ खास चीजों को शुक्करवार के दिन रखने से बरकत होती है पर्स में रखी वस्तों का जीवन और धन पर काफी महत्वपून प्रभाव पड़ता है कुछ ऐसी चीजों के बारे में हम आपको बताएंगे जिसे सुक्करवार की दिन पर्स में रखने से बड़ा फाइदा होगा दरसल सुक्करवार का दिन माता लक्षमी का होता है और माना जाता है कि इसमें शुक्करवार के दिन माता लक्षमी के कई स्वरूप हैं धन वंतरी, धन लक्षमी, मैबो लक्षमी कहीं ऐसी माता हैं जो लक्षमी के रूप में आपके घर में आपके समक्षित प्रस्तुत हो सकती हैं तो आप उन्हें प्रसंद करने के लिए आप ये उपाय जरूर एक तम हरा भरा पत्ता थोड़ी सी डंडी वाला पत्ता लेकर के आएं बहुत सुन्दर दिखने वाला पत्ता आप लेकर आएं तोड़कर सबसे अच्छा पेड़ में से बहुत ही आसानी से आपको मिल जाएगा कहीं भी आप वो पत्ता तोड़कर लाएं उसको आप अची तर पर चन्दन और रोली से स्वास्तिक बनाएं, उस पर सद दाने चावल के यानि स्यंगे अखशत होने चाहिए, सद दाने चावल के आप उस पर रखें और उस पत्ते को पूझा करें विदिभध, उसकी पूझा करें, मातलक्ष्मी की भी साथ में पूझा करें, कुछ मीठे का भोग लगाएं विठा नहीं हो तो आप शक्कर या बतासे का भी भोग लगा सकते हैं गुड़ का भी लगा सकते हैं कंपल सरी विठाई जरूरी नहीं है आप भोग लगाएं और ऐसा करके आप उस पीपल के पत्ते को पूजा करने के बाद मादालक्षमी की आर्थी लक्षमी की तस्वीर आपको आसानी से मिल जाएगी उस तरीके से सिरियंत्र बना लें पैन से पैंसिल से जैसे भी आपको बनाना है उसकी भी पीपल के पत्ते के पास रख कर पूजा करें शनीवार और शुकरवार के दिन बहुत ही अच्छा माना गया है तो शुकरवार के दिन यह रखे रहने दें शाम की पूजा के बाद रात को पर्दा लगा दें मंदिर का उसके बाद आपको वह पत्ता शनिवार के दिन सुबह पूजा करने के बाद उठाना है और पूजा करने के बाद उसे अपने पर्स में ही रख लेना है पर्स में ऐसा रखें कि उसके उपर के जो उपाय करना है अगला शुक्करवार आएगा तब फिर से उस पत्ते को कहीं विसर्जन कर दें या फिर जमीन में गार दें या गमले में रख दें फिर अगला पत्ता तोड़ करना है फिर से ऐसे ही उपाय करना है तीन शुक्करवार आपको यह उपाय करना है इससे आपको लक पहुचा चुके हैं आप भी इन उपायों को अपनाएं और अपने जीवन को सार्थक बनाएं मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए श्री शिवाई नमस्त अब्यम जैमा लक्षमी